Hello everyone, welcome to REC academy. आज हम डिस्कस करेंगे आयोग की श्रृंखला में निर्वाचन आयोग के बारे में। निर्वाचन आयोग में सबसे पहले बात करेंगे हम ELECTION COMMISSION, ठीक है। ELECTION COMMISSION की स्थापना कब हुई थी? ये हुई थी 25 जनवरी 1950 को। तो अगर 25 जनवरी 1950 को इसकी स्थापना हुई थी तो 25 जनवरी 25 जनवरी को नेशनल वोटर्स डे के रूप में मनाया जाता है, ठीक है, इंडिया में। तो हम सबसे बड़ी बात करेंगे कि निर्वाचन आयोग की आखिर आवश्यकता क्यों पड़ी हमको, ठीक है। निर्वाचन आयोग की आवश्यकता क्यों पड़ी? तो निर्वाचन आयोग की जो आवश्यकता है वो सबसे पहले इसमें पारदर्शी और निष्पक्ष शासन के लिए इसकी आवश्यकता पड़ी, ठीक है, कि पारदर्शी तथा निष्पक्ष तरीके से इलेक्शन करवाए जा सकें, ठीक। तो चलते हैं उसमें कि इकसठ जो इकसठवां संवैधानिक संशोधन हुआ था अपने भारतीय संविधान में उन्नीस सौ नवासी के बाद, तो उसमें वयस्क मताधिकार का अधिकार दिया गया था। तो वयस्क मताधिकार यानी कि 18 वर्ष का जो कोई भी नागरिक होगा, ठीक, ये वह विधि द्वारा डिस्क्वालीफाइड न घोषित किया गया हो, ठीक, तो उसको वह मताधिकार का जो है अधिकार रखता है। अब अनुच्छेद की बात करें कि निर्वाचन आयोग कौन से अनुच्छेद में जिक्र किया गया है संविधान में अपने, ठीक, तो ये 324 अनुच्छेद 324 से लेकर 329 तक, ठीक, और संविधान के ये भाग 15 में है। तो अगर अनुच्छेद 324 की बात करें तो 324 में ELECTION COMMISSION, ठीक, ELECTION COMMISSION में एक मुख्य चुनाव आयुक्त होगा, यानी कि एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर होगा इलेक्शन चुनाव आयोग में, ठीक, और जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर होगा यानी मुख्य चुनाव आयुक्त जो होगा वही इसका अध्यक्ष होगा, ठीक, चुनाव है वही चुनाव है वही चुनाव आयोग का अध्यक्ष रहता है। इसके अलावा अन्य चुनाव आयुक्त भी होते हैं, ठीक है, लेकिन इनका जो निर्धार निर्धारण है वो कौन करता है? राष्ट्रपति करता है, ठीक, जो अन्य चुनाव आयुक्त होते हैं उनका निर्धारण राष्ट्रपति करता है। मुख्य चुनाव आयुक्त के समान शक्तियां, वेतन भत्ते। तो अगर शक्तियां की शक्तियों की बात करें तो चुनाव आयुक्त हो गए और जो अन्य चुनाव आयुक्त हैं इनमें कोई डिफरेंट नहीं होता है, इनकी शक्तियां समान होती हैं, वेतन भत्ते भी समान होते हैं, ठीक है। और किसके समान होते हैं ये? जो उच्चतम न्यायालय न्यायाधीश होता है या मुख्य न्यायाधीश होता है या मुख्य न्यायाधीश होते हैं, उसके बराबर इनकी शक्तियां वेतन वो होते हैं, ठीक है सब। अब बात करते हैं इसकी स्वतंत्रता की। आखिर कैसे बात करें कि इस मतलब स्वतंत्र है आयोग, किस किस तरीके से स्वतंत्र है, ठीक है। बात करें तो स्वतंत्रता की बात करें तो इसमें नियुक्ति की अगर हम कहें तो नियुक्ति जैसे इसमें छह वर्ष या पैंसठ साल जो भी इनमें से पहले हो जाए, ठीक है, छह वर्ष का कार्यकाल पूरा हो जाए, साल की उम्र हो जाए, साल की उम्र हो जाए उसकी पद पर हो, पद पर हो। Chief election commission, chief election commissioner की यानी मुख्य चुनाव आयुक्त की बात है साल की और पैंसठ साल की। और यदि अन्य आयुक्त जो है ना उनकी बात करें तो उसमें बासठ साल यहाँ पर थोड़ा सा एज काउंट हो गया उसमें, बासठ हो गया उसमें, बासठ साल हो गया पैंसठ से, ठीक है। तो जो अन्य आयुक्त होंगे उसमें बासठ साल है और यहाँ पर जो मुख्य चुनाव आयुक्त है वो है पैंसठ साल में, ठीक है, जो भी इनमें से पहले हो जाए। हटाने की जो प्रक्रिया है वो सेम होगी सुप्रीम कोर्ट की जस्टिस की जैसे, ठीक है, जैसे सुप्रीम कोर्ट के जो न्यायाधीश है उसको हटाया जाता है। जो अन्य सदस्य हैं और या सदस्य हैं और या प्रादेशिक आयुक्त को, ठीक है, उसके पद से जो मुख्य निर्वाचन आयुक्त की सिफारिश के तो जो प्रदेश सकता तो जो प्रदेश में जो स्टेट्स में आयुक्त होते हैं, निर्वाचन आयुक्त जब सिफारिश निर्वाचन आयुक्त जब सिफारिश करेगा तभी उन्हें नहीं हटाया जा सकता, ठीक है, नहीं हटाया जा सकता, ठीक है। वेतन का मतलब होता है कि उनके वेतन का मतलब होता है कि उनके वेतन भत्ते और पद से रिलेटेड जितनी भी सुविधाएं हैं, ठीक है, उन, उनमें कटौती नहीं होगी, ना ही कोई वेतन में कटौती होगी जब तक कोई फाइनेंशियल इमरजेंसी नहीं होगी। यदि कोई वित्तीय आपातकाल होगा तभी कटौती की जाएगी, अदरवाइज कटौती कोई अलाभकारी परिवर्तन नहीं होगा उनकी सुविधाओं में, ठीक। और चुनाव आयोग, चुनाव आयोग के लिए संघ तथा राज्यों, राज्य के जो आयोग हैं, ठीक है, संघ तथा राज्य आयोग को आवश्यक कर्मचारी उपलब्ध कराने होंगे, ठीक है। जो भी राज्य है या संघ है तो चुनाव आयोग के लिए जो भी वो कर्मचारी की उसको सहायता चाहिए होगी वो मतलब उपलब्ध करवाएगा उनको, ठीक। अब बढ़ते हैं आगे, कार्य में की बात करते हैं। कार्य में क्या है, कार्य में क्या है कि कार्य में सबसे पहले यही कि प्रेसिडेंट्स ऑफ जो इंडिया है, राष्ट्रपति, भारत के राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति है, संसद में संसद, विधानमंडल, ठीक है, इनके सभी को जो निर्वाचन करवाता है वो कौन करवाता है, ELECTION COMMISSION, ठीक है, निर्वाचन निर्वाचन आयोग भारत का। और जो वोटर्स हैं उनकी लिस्ट तैयार करता है कौन, निर्वाचन आयोग। मतगणना वोटर्स की जो काउंटिंग करता है वो भी निर्वाचन आयोग करता है, ठीक है। उनके रिजल्ट की घोषणा करता है वो करता है। ये उनके कुछ कार्य हैं, ये उनके कुछ कार्य हैं, ठीक है। जो दल है, ठीक है, राजनीतिक दल है, उनको राजनीतिक दल है, उनको मान्यता प्रदान करता है निर्वाचन आयोग और उनको चुनाव चिन्ह देते हैं, ठीक है, कौन, निर्वाचन आयोग। और जो चुनाव चिन्ह देने में जो कोई भी डिस्प्यूट होता है उनसे रिलेटेड जो डिस्प्यूट का जो समाधान होता है वो कौन करता है, निर्वाचन आयोग। तो डिस्प्यूट का समाधान जो चुनाव से रिलेटेड होंगे वो कौन करेगा, निर्वाचन आयोग। अब बात करते हैं मध्य प्रदेश के बारे में थोड़ा सा। MP state election commission, उसके पहले भारत के जो मुख्य निर्वाचन आयुक्त थे, पहले मुख्य निर्वाचन आयुक्त थे वो कौन थे, सुकुमार सेन थे, ठीक है, सुकुमार सेन। और जो पहली महिला मुख्य निर्वाचन आयुक्त थी भारत की वो थी बी एस रामादेवी, ठीक। और वर्तमान में कौन है, सुनील कुमार अरोड़ा है, एक आई ए एस अधिकारी थे और ये तेईसवें नंबर के इलेक्शन कमिश्नर है भारत के। मध्य प्रदेश की अगर बात करें तो मध्य प्रदेश में अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस जेड ए, ठीक है, या या का, ठीक, तो नगर पालिकाओं के लिए नामावली तैयार करेगा, ठीक है, जो state election commission है। और 243 अनुच्छेद के में यह राज्यपाल द्वारा नियुक्त एक राज्य निर्वाचन आयुक्त होगा, ठीक। मध्य प्रदेश के जो वर्तमान में बसंत प्रताप सिंह है निर्वाचन आयुक्त, ठीक है, राज्य निर्वाचन आयुक्त के मुख्य निर्वाचन आयुक्त, ठीक, बसंत प्रताप सिंह है। और जो मध्य प्रदेश के पहले निर्वाचन आयुक्त थे वो थे L B Lohani. MP election commissioner का जो ध्येय वाक्य है, मोटो क्या है, तो मोटो है उसका हर वोट कीमती, हर निकाय महत्वपूर्ण, ठीक है, ये ध्येय वाक्य है मध्य प्रदेश ELECTION COMMISSION कमीशन का, ठीक। और election Madhya Pradesh ELECTION COMMISSION की अगर बात करें तो इसमें प्रथम जो सचिव था, प्रथम सचिव कौन था state election commission का, वो थे प्रकाश चंद्रा, ठीक है, प्रकाश चंद्र। और जो पहली महिला सचिव थी वो थी विजया श्रीवास्तव, ठीक है, प्रथम महिला सचिव थी ये। और वर्तमान में जो सचिव है वो है दुर्ग विजय सिंह। तो ये था राज्य निर्वाचन आयुक्त और भारत के निर्वाचन आयुक्त के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा। Thank you, thank you so much.